Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही ज़्यादा चटपटा सा, कुरकुरा सा, करारा सा नाश्ता, जिसे आप एक बार बनाकर हफ्तों स्टोर कर सकते हैं। और इस नाश्ते को बनाने के लिए ना ही मैंने सूजी का इस्तेमाल किया है, ना ही बेसन का, ना ही आलू का। तो इस नाश्ते को जिस चीज़ से मैंने बनाया है वो आपको सौ परसेंट आपके किचन में आसानी से मिल जाएगी। तो चलिए फटाफट बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना, ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फायदा उठा पाए सबसे पहले। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक छोटा वाला मिक्सी का जार लिया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे पांच कलियां लहसुन की। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो आप इसको हटा सकते हैं, बिना लहसुन के भी बना सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे दो ग्रीन चिली। अगर आप लोग ज़्यादा स्पाइसी नहीं खाते तो आप सिर्फ एक डालना। तो यहाँ पे तीखापन आप अपने हिसाब से मैनेज कर सकते हैं इस रेसिपी में। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून तक साबुत जीरा, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट और लुक दोनों आएगा। अब इसके बाद हमने एक इंच की अदरक ली है, जिसको मैंने अच्छे से वॉश करने के बाद छील लिया है। अदरक का बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो अदरक डालना मत भूलना। और अब इसके अंदर हम डालेंगे बहुत ही बढ़िया चीज़ जो है हमारी हरी धनिया, जो नाश्ते की जान है। तो यहाँ पे हरा धनिया आपको डंठल के साथ डालना है। तो यहाँ पे ज़्यादा हरा धनिया का इस्तेमाल नहीं किया, बस एक चम्मच हरा धनिया होना चाहिए। और अब इसके अंदर हम क्या डालेंगे आपको बताते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे हरी हरी मटर। तो इस समय मटर का सीजन चल रहा है और मटर में बहुत ही अच्छी मिठास है, तो आप मटर को जरूर ऐड करना। तो यहाँ पे देखिए मैंने ताजी वाली मटर ली है। अगर आपके पास ताजी वाली मटर ना हो तो आप पैकेट वाली मटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी फ्रोजन मटर भी ले सकते हैं। यहाँ पे मैंने आधा कटोरी लिया है, वेट नहीं है, मुश्किल से हमारी बीस ग्राम मटर है, यानी दाने के हिसाब से बता रहे हैं। और मटर को आपको कच्चा डालना है, बॉईल करने की जरूरत नहीं है इस रेसिपी में। अब इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून तक सौंफ, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और सौंफ आपके पेट को ठंडा भी रखती है, तो जरूर डालना। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे काली मिर्च। तो काली मिर्च का तीखापन अलग होता है, तो यहाँ पे देखिए मैंने छह काली मिर्च ली है, इसको मैं डाल दूंगी। तो यहाँ पे अगर आप साबुत वाली काली मिर्च डालेंगे फ्रेश वाली, तो काफी अच्छा रिजल्ट आएगा। अब बिना पानी डाले हम इसको पीस लेंगे। यहाँ पे नमक और पानी का इस्तेमाल नहीं करना है और इसे आपको दरदरा पीसना है, बहुत ज्यादा फाइन पीसने की जरूरत नहीं है। तो एक से दो बार मिक्सी को रोक रोक के पीसना, तो ये अच्छे से दरदरा पिस जाएगा। अगर आप कंटिन्यू चला देंगे तो ये बिल्कुल पेस्ट बन जाएगा और पेस्ट हमें नहीं चाहिए। तो चलिए करके लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं कैसा करना है आपको, ताकि आपको आइडिया मिल जाए डियर। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया है, ये देखिए इस तरह से मैंने इसको दरदरा रखा है। तो चलिए चम्मच से निकाल के दिखा देते हैं ताकि आपके कोई भी डाउट ना रहे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको दरदरा रखा है। अब हम चलते हैं बनाने की प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ। एक पैन लिया है, आप कोई भी बर्तन लीजिए, थोड़ा सा भारी बर्तन लीजिए इस रेसिपी को बनाने के लिए। और अब इसके अंदर हम डालेंगे चावल, जो हर किचन में आपको आसानी से मिल जाता है। बिना चावल के तो कोई जिंदगी का गुजारा ही नहीं हो सकता।
तो यहाँ पे देखिए ये चावल मैंने मोटे वाले लिए हैं। तो यहाँ पे आप मोटे वाले चावल का इस्तेमाल करेंगे तो काफी अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपको। और यहाँ पे चावल को मैंने तीन से चार बार अच्छे से सूती कपड़े से पोंछ लिया है। तो आपको अच्छे से पोंछ के ही लेना है, इस बात का आपको ख्याल रखना है क्योंकि इसमें काफी धूल मिट्टी लगी होती है। तो यहाँ पे चावल हमने वेट ने 250 ग्राम लिया है। नाप में एक बड़ी कटोरी है, अगर आपकी छोटी कटोरी है तो आपको दो कटोरी लग जाएगा। तो यहाँ पे हम चावल को ट्रांसफर कर देंगे और चावल को हम धीमी धीमी आंच पर अच्छे से भूनेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे हमें एक मिनट हो चुका है चावल को भूनते हुए। तो यहाँ ये देखिए चावल हमारे फूल गए हैं और क्रिस्पी हो चुके हैं। ये देखिए इसकी खनक ही बता रही है क्रिस्पी हो गए। अब इसको एक प्लेट में निकाल कर हम ठंडा करेंगे अच्छे से। तो यहाँ पे देखिए एक बड़े साइज के बर्तन में मैंने चावल को ट्रांसफर कर दिया। जब तक हमारे चावल ठंडे होंगे हम इसके साथ खाने वाली एक अमेजिंग सी चटनी बनाने वाले हैं जो इस नाश्ते के साथ बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगेगी। आप चटनी की रेसिपी को एक बार मेरे कहने पर जरूर ट्राई करना, बहुत ही ज्यादा टेस्टी होने के साथ साथ आप इसे 10 से 15 दिन तक आराम से स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए चटनी बनाना शुरू करते हैं। लिया है ना इसमें घी डालेंगे ना बटर डालेंगे, हम इसमें डालेंगे दो बड़ी चम्मच मूंगफली, जो वेट ने हमारी मुश्किल से पांच ग्राम है। मूंगफली को हम धीमी धीमी आंच पर अच्छे से भूनेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारी मूंगफलियों पे हल्की हल्की सी चिट्टी आ चुकी है। अब इसके अंदर हम डालेंगे दो ग्रीन चिली, जिसको हमने इस तरह से बीच से तोड़ लिया है। अगर आप लोग बहुत ज्यादा तीखा नहीं खाते तो आप एक डाल सकते हैं। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे चार काली मिर्च साबुत वाली, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और इसी के साथ हम इसमें डालेंगे एक चम्मच बड़ा वाला सफेद तिल, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। तो तिल को हमें जरा नहीं भूनना है, सिर्फ 10 से 15 सेकंड ही भूनेंगे तिल को। और फिर जब हमारी तिल अच्छे से भुन जाएगी तो इसमें हम बहुत ही अच्छी चीज डालेंगे, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आने के साथ साथ खाने का मजा भी दुगना हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने एक टेबल स्पून तक सौंफ लिया है मोटी वाली, और यहाँ पे सौंफ को हम अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए जब तिल इस तरह से उछल कूद करने लगे तब तो आप समझ जाइए तिल अच्छे से भुन गई है। तो सारी चीजें हमारी अच्छे से भुन गई है। अब इसको हम निकाल कर ठंडा कर लेते हैं डियर। तो यहाँ पे देखिए सारी चीजें बिल्कुल अच्छे से ठंडी हो गई। जब तक ठंडी ना हो आपको नहीं इस्तेमाल करना है। अब हम क्या करेंगे, एक छोटा वाला मिक्सी का जार लेंगे जो सबसे छोटा वाला होता है, और इसके अंदर हम इसको ट्रांसफर करेंगे सारा का सारा। और अब इसमें हम क्या डालेंगे आपको बताते हैं। तो फ्रेंड अब इसके अंदर हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो यहाँ पे मैं हाफ टी स्पून डाली और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना डालूंगी आधा चम्मच चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस भी इस्तेमाल कर सकते हैं। फिर इसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे हाफ टी स्पून तक हम डालेंगे शुगर, जिसको चीनी भी बोलते हैं, शक्कर भी बोलते हैं। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आएगा और लुक भी बहुत प्यारा आएगा। अब इसके अंदर हम डालेंगे हाफ टी स्पून तक ग्रेटेड नारियल, यानी नारियल का बुरादा। अगर आपके पास फ्रेश वाली नारियल हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके अंदर डालेंगे पाँच से छह कलियां लहसुन की। अगर आप लहसुन नहीं खाते तो इसके बिना ही बना सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे तीन चार चम्मच पानी, ज्यादा पानी नहीं डालना है। और अब इसको हम अच्छे से पीस लेंगे। तो चलिए पीस के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं।
तो फ्रेंड, यहाँ पे देखिए मैंने इसको पीस लिया, आपको दिखा देते हैं। बहुत ज़्यादा पानी का इस्तेमाल नहीं किया था, इस तरीके से मैंने इसकी थिकनेस रखी है। अगर आपको बहुत ज़्यादा गाढ़ा लगे तो आप थोड़ा सा इसको पतला कर सकते हैं, लेकिन शुरुआत में ज़्यादा पानी मत डालना। तो चलिए इसको ट्रांसफ़र कर लेते हैं फटाफट। हो चुकी है, आप इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, लेकिन मैं इस पर तड़का लगाऊँगी। तो चलिए तड़का लगाते हैं। तो यहाँ पे एक पैन में हम थोड़ा सा तेल डालेंगे, हाफ टी स्पून तक, ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे। तो जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें डालेंगे राई यानी सरसों हाफ टी स्पून तक। इसी के साथ हम इसमें हाफ टी स्पून तक डालेंगे जीरा और ये गई हमारी चौथाई चम्मच हींग। तीनों चीज़ों को हम अच्छे से चटका लेंगे, काला नहीं करना है, बस आपको इस बात का ख्याल रखना है कि इसको अच्छे से चटका लेना है। जब ये तीनों चीज़ें अच्छे से चटक जाएँगी तब इसमें हम डालेंगे अपने कड़ी पत्ता। अगर आपके पास कड़ी पत्ता ना हो तो आप इसकी जगह पे धनिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तड़का हमारा बिल्कुल अच्छे से लग गया है, जलाना बिल्कुल भी नहीं है। अब चलिए ऐड करते हैं। तो चलिए फटाफट अपनी चटनी के अंदर इस तड़के को लगा देते हैं। और जब आप इस तड़के को लगा देंगे तो चटनी का जो लुक है वो भी अच्छा हो जाएगा, टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा और आप इसे लंबे समय तक स्टोर भी कर पाएँगे। तो कितना बढ़िया इसका लुक आ गया है। और तड़का लगाने के बाद देखिए कितना प्यारा इसका लुक आया है और टेस्ट बहुत ही अच्छा हो गया है। तो फ्रेंड, यहाँ पे देखिए चावल हमारे बिल्कुल अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। जब तक चावल ठंडे ना हो आपको नहीं इस्तेमाल करना है, इस बात का आपको खास ख्याल रखना है। तो यहाँ पे हम बड़ा वाला मिक्सी का जार लेंगे और इसके अंदर अपने चावल को ट्रांसफर करेंगे फटाफट। तो फ्रेंड, इस तरह से मैंने चावल को ट्रांसफर कर लिया। अब इसके अंदर हमें कुछ भी डालने की जरूरत नहीं, हम इसको कवर कर देंगे और इसका हम एक फाइन पाउडर बनाएँगे। अगर आपके पास चावल का आटा हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बहुत सारे व्यूअर्स के कमेंट आ रहे थे कि उनको घर में चावल का आटा कैसे बनाना है उसकी रेसिपी दे, तो इसीलिए मैंने इस रेसिपी में इस रेसिपी को अटैच कर दिया है ताकि आपकी प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो जाए। और भी आपको कोई भी रेसिपी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट कीजिए, मैं पूरी कोशिश करूंगी कि आपकी रेसिपी फटाफट आपको दूँ। तो चलिए इसका पाउडर बना के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। आपको दिखाते हैं। ये देखिए इस तरीके से इसका पाउडर बन गया है। तो यहाँ पे ये जो पाउडर बनता है हल्का सा दरदरा बनता है, बहुत ज़्यादा ये बारीक नहीं होता है क्योंकि ये चावल का है। अब इसे एक बड़े साइज के बर्तन में हम ट्रांसफर करेंगे। तो यहाँ पे ट्रांसफर करने के बाद अब इसमें हम पहली चीज़ डालेंगे नमक। तो यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून तक नमक डाला है और हाफ टी स्पून तक हम इसमें डालेंगे शुगर, जिससे बहुत ही अच्छा कलर भी आएगा और टेस्ट भी अच्छा आएगा। मीठा बिल्कुल ही नहीं बनेगा, आपको घबराने की जरूरत नहीं है। थोड़ा सा शुगर डालना, जिसको कई जगह पे चीनी भी बोला जाता है, शक्कर भी बोला जाता है। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में लिखना मत भूलना, साथ में जगह का नाम भी बताना ताकि मुझे पता चल जाए कि इसे इस जगह पे इस नाम से बोला जाता है। हाफ टी स्पून तक हम इसमें डालेंगे साबुत वाला जीरा, जिससे बहुत ही अच्छा लुक आएगा हमारे नाश्ते को। हाफ टी स्पून तक दरदरी कुटी लाल मिर्च, जिससे बहुत ही अच्छा लुक आएगा हमारे नाश्ते को और टेस्ट भी अच्छा आएगा। एक मीडियम साइज की प्याज, जिसको मैंने मोटा मोटा कट कर लिया है। अगर आप प्याज नहीं खाते तो बिना प्याज के भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड, अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे कड़ी पत्ता, जिसको हम इस तरह से हाथ से तोड़कर डालेंगे, कट करके नहीं डालना है, इससे बहुत ही अच्छा लुक आएगा इस तरह से। अगर आपके पास कड़ी पत्ता ना हो तो आप हरा धनिया का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको मीठी नीम भी बोला जाता है।
अब इसमें हम डालेंगे चौथाई चम्मच हींग, जिससे हमारा नाश्ता टेस्टी होने के साथ साथ हमें पचाने में मदद मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए एक चुटकी से कम हल्दी का इस्तेमाल करेंगे, जिससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा। अगर आप ज़्यादा हल्दी डाल देंगे तो कलर अच्छा नहीं आएगा, इस बात का आपको खास ख्याल रखना है। हल्दी ज़्यादा नहीं डालनी है इस रेसिपी में। अब हमने जो ये बना के रखा था अपना मटर वाला, शुरुआत में आपको याद है या नहीं, उसको हम ऐड करेंगे इसमें। और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ज़रूर बनाकर देखना मेरे लिए, आपको मज़ा आ जाएगा खा के। अब इसके अंदर हम डालेंगे नाश्ते को चटपटा बनाने के लिए एक चम्मच भरकर चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप नींबू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी नींबू का रस भी ले सकते हैं, या फिर आप इसमें क्या डाल सकते हैं, ड्राई आमचूर पाउडर जिसको खटाई बोलते हैं, वो भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून तक ऑयल, जिससे बहुत ही नाश्ता कुरकुरा और क्रिस्पी बना रहेगा लंबे समय तक। अब अपने नाश्ते को फूला फूला बनाने के लिए हम इसमें डालेंगे हाफ़ टी स्पून तक बेकिंग पाउडर। अगर आपके पास बेकिंग पाउडर ना हो तो आप बेकिंग सोडे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम अच्छे से पहले मिला लेंगे। ये देखिए इस तरह से पहले मिला लेंगे तो अच्छा रहेगा। और अब इसके बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे एक साथ पानी नहीं ऐड करना है। तो यहाँ पे पानी आपको रूम टेम्परेचर का लेना है, ना ठंडा ना गर्म। और थोड़ा थोड़ा डाल के इसका हम बैटर बनाएँगे, जो बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से डालिए पहले पानी, अच्छे से मिक्स कर लीजिए, फिर उसके बाद आप थोड़ा थोड़ा पानी और ऐड कीजिए। तो टोटल हमारा एक गिलास पानी इसके अंदर चला गया है। एक गिलास पानी डाला था, अब वापस से हम थोड़ा सा पानी और डालेंगे क्योंकि काफ़ी ये गाढ़ा लग रहा है अभी। तो यहाँ पे मैंने तीन से चार चम्मच पानी और ऐड किया है। तो एक साथ पानी मत ऐड करना, थोड़ा थोड़ा पानी डालना। और अब हम चम्मच को साइड में रख देंगे और अब इसको हम हाथ से फेंटेंगे। तो यहाँ पे जब हाथ से फेंटेंगे तो काफी अच्छा रिजल्ट आएगा। तो एक ही डायरेक्शन में फेंटना, ऐसा नहीं कि एक बार इधर से एक बार इधर से, इस बात का आपको खास ख्याल रखना। जिस तरफ से आप इसको फेंटे एक ही तरफ से फेंटे और हाथ से अच्छा काम होगा। ये देखिए, और आपको इसे कंटिन्यू आधा मिनट तक फेंटना है, इससे ये फ्लफी बन जाएगा और आपका नाश्ता काफी फूला फूला और कुरकुरा बनेगा। अच्छे से हो गया है। अब इसको रखने का कोई भी झंझट नहीं है क्योंकि हमने इसके अंदर बेकिंग पाउडर इस्तेमाल किया है, तो कोई भी जरूरत नहीं इसको रखने की। आप चाहे तो इसमें दही भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर आपके पास बेकिंग पाउडर ना हो तो खट्टा दही चार चम्मच आप ऐड कर देना, उससे भी आपका काम आसान हो जाएगा। तो चलिए बनाने के प्रोसेस की तरफ चलते हैं और बताते हैं आपको कुछ टिप एंड ट्रिक इसे फूला फूला और कुरकुरा बनाने का तरीका। तो फ्रेंड आ गए गैस की तरफ, एक पैन लिया है, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं, कढ़ाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पैन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आपको आसानी से मिल जाए आप ले लेना, बस थोड़ा सा भारी बर्तन हो, इस बात का आपको ख्याल रखना है। तो तेल को हम अच्छे से गर्म करेंगे इसे बनाने के लिए। तो तेल का हाई फ्लेम पर गर्म होना बहुत जरूरी है इस रेसिपी को बनाने के लिए। तेल बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका है। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरीके से होना चाहिए, बिल्कुल रनी नहीं होना चाहिए, थोड़ा सा थिक होना चाहिए। अब आप इसको करीब से डालिए, ये देखिए इस तरह से।
बहुत ही मज़े के बनेंगे। आप एक बार बनाएँगे तो बार बार बनाने का दिल करेगा। तो आप चाहे तो चम्मच से भी बना सकते हैं और चाहे तो मेरी तरह हाथ का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो हाथ से काम आसान हो जाता है। तो मैं तो हाथों से ही ज़्यादा काम करती हूँ। चम्मच चम्मच तो अंग्रेज़ के झमेले हैं, हम देसी लोगों का काम तो हाथों से ही आसान हो जाता है। ये देखिए, एक बार में उतने डालना जितना कि पलटने में दिक्कत ना हो। अगर आपका बड़ा है तो आप ज़रा डाल सकते हैं। अब इसको डालने के बाद हमने गैस का फ्लेम धीमा कर दिया है। मीडियम फ्लेम पर पकाएँगे ताकि ये अंदर से कुक हो जाए और बाहर से कुरकुरे हों। अगर आप हाई फ्लेम पर पकाएँगे तो ऊपर से जल जाएँगे, अंदर से कच्चे रह जाएँगे। तो फ्रेंड, दो मिनट तक मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर पकाया है। देखिए कलर आना शुरू हो चुका है। अब इसको हम टर्न कर देंगे। देखिए कितने क्रिस्पी लग रहे हैं अभी से ही। अब इसको दूसरे साइड से भी हम दो मिनट पकाएँगे। तो मैक्सिमम चार मिनट का टाइम लगता है इसे पकने में और कलर में फ़र्क आप देख सकते हैं। इस तरीके से था जब हमने डाला था और कलर अब देखिए कितना प्यारा आ गया है। तो फ्रेंड, दो मिनट हो चुके हैं, ये डन हो गया है। ये देखिए, अब इसको आप इस तरह से छन्ने में निकाल लीजिए ताकि जो एक्स्ट्रा तेल है वो वापस उसी में चला जाए। और इसका फाइनल रिजल्ट आप लोगों के सामने है। इसी तरीके से हम बाकी बना लेते हैं, फिर आपसे मिलते हैं। तो तो फ्रेंड, बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल रिजल्ट कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है, खाने में से ज़्यादा tasty है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी है। चलिए आपको हम दिखाते हैं कितना क्रिस्पी है। तो ये देखिए, ऊपर से क्रिस्पी और सारे ही हमारे क्रिस्पी बने हैं। तो इसका मतलब ये नहीं कि अंदर से ये हार्ड है, अंदर से सॉफ्ट है, क्योंकि हमने इसके अंदर बेकिंग पाउडर डाला है। ये देखिए फूले फूले से अंदर से सॉफ्ट रेडी हो चुके हैं, ऊपर से क्रिस्पी। और इस वाली चटनी के साथ जब आप इसे खाएँगे तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। कैसी लगी आपको ये चटनी की रेसिपी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फायदा उठा पाए सबसे पहले। तो आप इसे चाहे तो केचप के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ही जल्दी नई रेसिपी के साथ, तब तक इस रेसिपी को बनाइए, खाइए, खिलाइए। Love you all, bye and take care.